हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रांजल, सभी का स्वागत करता हूं CryptoVel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं bitcoin के बारे में, तो bitcoin में आज हैवी क्रैश हमें देखने को मिला है, जो कि आप इस लेवल पे देख सकते हैं। लास्ट सपोर्टिव जोन मैंने आपको 46,700 के आसपास का बताया था, जिसके ब्रेक होने के बाद से मार्केट में आज लगभग हमें 9.6% का ड्रॉप देखने को मिला है। और ये ड्रॉप हमारा जो बाय जोन था, जो मैंने आपको पहले से ड्रॉ करके बताया हुआ था, उसमें आके हिट कर चुका है। हालांकि अभी भी बाइंग कंडीशन नहीं बन रही, पर जो लोग बाय the dip करना चाहते हैं उनके लिए स्पॉट के अंदर और बाकी जगह पे ये सिचुएशन बढ़िया है। एंड कल के लाइव में भी मैंने आपको बताया था कि दो लेवल से इन पे थोड़ा ध्यान रखेगा, इन पे किसी भी लेवल पे आता है तो मार्केट कहीं ना कहीं क्रैश कर सकता है। और यही चीज़ हम लोगों ने लास्ट की वीडियो में भी बात यहाँ पे करी थी, जहाँ पे कि bitcoin का डंप हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे जो पैटर्न है वो बहुत हद तक सिमिलर थे और उसमें हमें एक शॉर्ट टर्म में आप कह सकते हैं कि एक और डंप देखने को मिला। अभी फिलहाल में ये जो लेवल होगा 41,300 से 42,000 का, ये एक इंपॉर्टेंट लेवल बन जाता है। यहाँ पे अगर bitcoin रुक पाता है इसी करंट प्राइसेस पे तो डेफिनेटली आपको बाउंस देखने के लिए मिल जाएगा। और अगर कोई शॉर्ट टर्म बाउंस भी यहाँ पे आता है तो अब हमारी जो रेजिस्टेंस है वो यहाँ पे $47,000 का है, जो कि इंपॉर्टेंट है। ये जब तक ब्रेक नहीं होगा bitcoin कहीं ना कहीं स्टिल डाउनवर्ड में रहने वाला। अगर आप दोबारा एंट्रीज के लिए देखना चाहते हैं कोई पोजीशन, तो एक 44,000 का लेवल है, इसके आसपास आप शॉर्ट पोजीशन के लिए देख सकते हैं या फिर 47,000 के आसपास में। बाकी ये इंपॉर्टेंट जोन है, देखते हैं यहाँ पे होल्ड होता है या फिर आने वाले एक दो दिन के अंदर मार्केट किस तरीके से मोमेंटम यहाँ पे शिफ्ट करता है। इसी के साथ बात करते हैं ईएमए रिबन के बारे में। तो ईएमए रिबन फिलहाल में आप देखेंगे तो ब्रेक हो चुका है। एंड जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि इसके ऊपर होल्ड होना इंपॉर्टेंट है। सारे रिबन भी ऊपर नहीं जा पाए, कुछ ही रिबन्स गए थे और बाकी के रिबन वापस से नीचे क्रैश कर गए, और ये बिल्कुल भी अच्छा साइन नहीं है, जो कि bitcoin को स्टिल यहाँ पे थोड़ा सा बियरिश यहाँ पे बना देता है। ये शॉर्ट टर्म बियरिशनेस है मार्केट की, लॉन्ग टर्म बियरिशनेस नहीं है। लॉन्ग टर्म स्टिल मार्केट हमें ओके देखने को मिल रहा है, बट जैसे मैंने आपको लास्ट में भी बताया था कि 60,000 एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फिगर है, ये जब तक ब्रेक नहीं होगा bitcoin बुल मार्केट के अंदर वापस से नहीं घुस पाएगा, जो उसका एक लेग्स हम कह सकते हैं कि जो लास्ट लेग अप है। बाकी bitcoin के पास एक और यहाँ पे करंट सपोर्ट है, बाई चांस अगर ये लेवल टूट जाता है तो जो एकदम परफेक्टली लास्ट सपोर्ट है वो है 37,000 पे। तो बाई चांस अगर ये रात में आज की डेट में किसी भी कारण से टूटता है तो अगले सपोर्ट आपको 37 के आसपास भी देखने को मिल सकता है। तो आप चाहे तो पार्ट के अंदर यहाँ पे चीज़ों को देख सकते हैं। बाकी देखते हैं आने वाले टाइम में क्या डेटा यहाँ पे निकल के आता है और उसके अकॉर्डिंग हम लोग bitcoin के अंदर यहाँ पे किन चीज़ों को देख पाते हैं। बाकी दोस्तों अगर आप भी TECHNICAL ANALYSIS को सीखना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं TECHNICAL ANALYSIS इस कोर्स के अंदर, जिसका आज लास्ट डेट है जहाँ पे कि 25% का डिस्काउंट है। तो अगर आप इसको अंदर ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप मुझे ईमेल या टेलीग्राम कुछ भी कर सकते हैं। नीचे ब्लैक बार में यहाँ पे आईडीज़ दी गई हैं और अगर आप चैनल पे जाएंगे तो यहाँ पर भी आपको सारी आईडीज़ देखने के लिए मिल जाएंगी। तो इसके अंदर आप क्रिप्टो की बेसिक से लेकर एडवांस तक सारी चीज़ों को सीख सकते हैं, प्लस आप क्रिप्टो के साथ साथ फॉरेक्स, कमोडिटी, स्टॉक के अंदर भी ट्रेडिंग करना यहाँ पे सीख सकते हैं। वापस आते हैं हम लोग bitcoin के चार्ट के ऊपर। bitcoin के बारे में मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी यहाँ पे बता दी है। जो क्रैश है वो हमारे सामने, एंड ये कोई आ, कह सकते हैं कि बहुत हैवीली क्रैश नहीं है मार्केट, नॉर्मल अभी तक क्रैश हमें देखने को मिला है, बट bitcoin की किसी भी कंडीशन में थर्टी सेवन थाउजेंड डॉलर से नीचे नहीं जाना चाहिए। अगर यहाँ पे वो जाता है देन ये bitcoin के लिए बहुत ज़्यादा अलार्मिंग सिचुएशन हो जाएगी। अगर इन दोनों लेवल्स पे से किसी से भी मार्केट बाउंस हो जाता है तो यहाँ पर एक बेटर डील सिचुएशन हो सकती है। यहीं पे बात करते हैं bitcoin के सी एम ई चार्ट के बारे में। तो सी एम ई चार्ट वापस से ओपन तो हो गए, बट अभी तक हमें कोई भी गैप देखने को नहीं मिल रही है, तो वेट करना हमें यहाँ पे पड़ सकता है। और इसके अकॉर्डिंग भी मार्केट फोर्टी वन थाउजेंड के आसपास हमें एक सपोर्ट लेता हुआ मिल सकता है, तो आप इसके ऊपर भी थोड़ा फोकस यहाँ पे कर सकते हैं। यहीं पे बात करते हैं bitcoin की डोमिनेंस के बारे में, तो डोमिनेंस यहाँ पे इंक्रीज हो रही है और ऐसा बहुत कम ही टाइम देखा जाता है कि डोमिनेंस इंक्रीज और bitcoin का प्राइस ड्रॉप हो। और ये डोमिनेंस अगर इसी तरह कंटिन्यू इंक्रीज होती है तो जो टारगेट मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था वो हिट हो चुका है। ये टारगेट अगर मार्केट ब्रेक कर लेता है तो मार्केट के लिए अगला टारगेट अप्रॉक्स अप्रॉक्स फोर्टी फोर परसेंट से फोर्टी फाइव परसेंट के आसपास यहाँ पे रहने वाला है। बट एक चीज़ का ध्यान रखें कि bitcoin की डोमिनेंस अपोजिट जा रही है, इसका ये भी मतलब हो सकता है कि bitcoin का प्राइस आने वाले टाइम में डोमिनेंस को फॉलो करें और डोमिनेंस अगर इसी लेवल को ब्रीच करके ऊपर की तरफ जाती है, जो कि हमारे पास सपोर्ट रहेगा ऑलमोस्ट फोर्टी फोर पॉइंट सिक्स के आसपास में, तो यहाँ पर हो सकता है कि bitcoin के अंदर भी हमें रिकवरी देखने को मिले। एंड यस, अल्ट इस टाइम पे गिरेंगे तो आपको थोड़ा सा कॉशियसली यहाँ पे काम करना होगा। वहीं पे बात करते हैं हम लोग अदर मार्केट के बारे में, तो यहाँ पर भी हमें करेक्शन देखने को मिला है। हालांकि ये एक बहुत अच्छा जोन था जहाँ पे मार्केट ने दो बार इसको होल्ड करा है, लेकिन उसके बाद भी मार्केट स्टिल करेक्शन के अंदर चला गया है। तो अब यही जो जोन है पूरा रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करने वाला है। एंड फिलहाल में चार्ट थोड़े गंदे हो गए, इसको मैं कल रिमूव कर दूंगा, बट अभी के लिए जो करंट सपोर्ट है वो थर्टीन पॉइंट सेवन फाइव के आसपास है। तो यहाँ पर अगर आपको अल्ट्स आते हुए मिलते हैं या फिर इस लेवल को ब्रीच करते हैं तो कहीं ना कहीं अल्ट के अंदर और ज़्यादा डीप हो सकता है। हालांकि bitcoin ने BTC पेयर में इतना ज़्यादा करेक्शन नहीं लिया जितना डॉलर पेयर में लिया है, तो आई थिंक कि bitcoin जब भी रिकवर करता है तो डॉलर पेयर भी उसके साथ रिकवर यहाँ पे कर जाएंगे। यहीं पे हम लोग बात करते हैं इथेरियम के बारे में, तो इथेरियम भी हमारे मेन जोन के अंदर आ चुका है जिसके बारे में हमने बात करी थी। लास्ट हमारे पास जो लेवल था वो था थ्री थाउजेंड थ्री फिफ्टी के आसपास का, और फाइनली वो क्योंकि ब्रेक हो चुका है एंड इसके अंदर भी हमें जो करेक्शन है वो लगभग थर्टीन परसेंट का देखने को मिला है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल हो जाता है। और इसी के साथ अगर आप देखें तो ये शोल्डर, ये हेड और ये शोल्डर है, तो ये लेवल बहुत ज़्यादा क्रूशियस है कि मार्केट यहाँ पे क्या चीज़ परफॉर्म करता है, क्योंकि अगर ये हेड एंड शोल्डर मार्केट किसी भी कंडीशन में इसको ब्रेक कर देता है तो कहीं ना कहीं इथेरियम के लिए ये एक अलार्मिंग सिचुएशन होगी। और आप ये चीज़ समझ सकते हो क्योंकि जब भी मार्केट बियरिश होता है तो कहीं ना कहीं उसके सपोर्ट में इतना दम नहीं होता कि वो उसको बहुत ज़्यादा टाइम तक होल्ड कर पाए। और अगर ये सिचुएशन बनती है तो वापस से इथेरियम अठारह सौ डॉलर के आसपास यहाँ पर फ्लैट हमें देखने को मिल सकता है। तो मे बी आप इसको अठारह सौ या फिर उन्नीस सौ के आसपास के दो रेंजेस में आप देख सकते हैं इस रेंज के अंदर। हालांकि अभी तक ब्रेकआउट हुआ नहीं है तो हमें थोड़ा सा वेट करना होगा, देखते हैं कि मार्केट यहाँ पे क्या परफॉर्मेंस देता है। बट अगर ऐसा कुछ होता है तो आपके पास एक अलार्मिंग सिचुएशन है जिसके अंदर कि आपको 34% का मोमेंटम और ज़्यादा देखने को मिलेगा। और इसी के साथ अगर आप bitcoin में भी देखें तो ये सेम सिनेरियो यहाँ पे प्ले आउट हो सकता है, जहाँ पे कि अगर आप इसको एज अ नेक लाइन के फॉर्म में देखें तो कहीं ना कहीं bitcoin में भी ये शोल्डर, ये हेड और ये वाला शोल्डर का फॉर्मेशन बना हुआ है। और इसी फॉर्मेशन की वजह से अगर आप मार्केट के डाउन साइड के ब्रेकआउट को देखते हैं जो कि ऑलरेडी यहाँ पे हो चुका है, तो इसके अकॉर्डिंग मार्केट यहाँ पे 35,900 तक गिरने की कैपेसिटी रखता है। हालांकि हम लोग यहाँ पे फोर आवर में तो ये टारगेट को हम यहाँ पे सेट कर सकते हैं इस वाले जोन के आसपास में, जो कि हमारा एक सेकेंड बाय जोन की तरह मार्केट के अंदर यहाँ पे रहने वाला है। ये पूरा जो जोन है आप इसको मार्क कर सकते हैं। बट इस चीज़ का ध्यान रखें कि मार्केट इसमें रिवर्सल अगर देता है तो मार्केट इसके ऊपर आके इस तरह का जंप ऑफ करता है, देन मार्केट वापस से बुलिश हो जाएगा। एंड यहाँ पे जो भी हमारा ट्रायंगल है वो आप कह सकते हैं कि एक तरीके से इनवैलिड हमें होता हुआ मिल सकता है। वहीं पे हम लोग बात करते हैं लाइट कॉइन के बारे में, तो लाइट कॉइन ने भी अपना लेवल तोड़ दिया है। एंड जैसे हमने हेड एंड शोल्डर की भी बात करी थी तो यहाँ पर ये शोल्डर है, ये हेड है और ये वाला शोल्डर है। और आप इसको कंटिन्यूसली अब यहाँ पे देख सकते हैं कि इसकी जो नेक लाइन है वो फाइनली ब्रेक हो गई है। जैसे मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था कि या तो इस जोन में हम लोग बाई कर सकते हैं और अगर ये जोन ब्रेक होता है तो मार्केट को बहुत ज़्यादा इफेक्ट यहाँ पे हो सकता है। हालांकि लाइट कॉइन में अगर कोई भी डंप आता है तो वो थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, मे बी प्रॉब्ली वापस डाउनवर्ड में, क्योंकि अगर हम हेड एंड शोल्डर की हाइट के हिसाब से बात करते हैं तो इसके अकॉर्डिंग मार्केट यहाँ पे ज़्यादा चांसेस हैं कि इसके एरिया की जो कि हंड्रेड डॉलर या उसके थोड़ा सा नीचे वहाँ तक प्राइसेस को ला सकता है। तो थोड़ा सा कॉशियस रहना इस टाइम पे। वापस अगर लाइट कॉइन आपको रिकवर करता हुआ मिल जाता है इस लेवल के ऊपर जो कि 169, 167 के आसपास है, देन मार्केट रिकवरी कर लेगा। अगर ये रिकवरी नहीं हो पाती है तो मार्केट यहाँ पे फॉलर डाउन कर सकता है। एंड लास्ट टाइम मैंने आपको इस बियर फ्लैग के बारे में भी बताया था, तो इसके ब्रेकडाउन के अकॉर्डिंग हमारा टारगेट 132 डॉलर के आसपास है, जो कि आप एक मिड टारगेट के अकॉर्डिंग यहाँ पे मान सकते हैं। तो फिलहाल में आपको वेट करना पड़ेगा सारी चीज़ों के अंदर, क्योंकि यहाँ पे अभी कोई एंट्री मिलनी नहीं है और दूसरी जो भी एंट्रीज मिलेंगी वो शॉर्ट की ही ज़्यादातर होंगी जब तक मार्केट वापस से लॉन्ग पोजीशन की तरफ सेटल डाउन नहीं हो जाता। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं चेन लिंक के बारे में, तो चेन लिंक हमारे उस फिगर में आ गया जिसके बारे में हमने बात करी थी। एंड अभी के लिए मैं इन सभी लेवल्स को यहाँ पे रिमूव कर देता हूँ, जिसमें मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि जब तक चेन लिंक इसके ऊपर नहीं जाता है चेन लिंक स्टिल बेयरिश होगा। एंड आप देख ही सकते हैं कि मार्केट में लगभग 15 टू 16 परसेंट का ड्रॉप हमें देखने को मिल गया है। फिलहाल में हमारा ये वाला जो लेवल है ये स्टिल यहाँ पे करंटली वर्क कर सकता है। अगर यहाँ पे हमें कोई अच्छी बाइंग रेंज मिलती है तो मार्केट एटलीस्ट शॉर्ट टर्म में थर्टीन परसेंट जो कि ट्वेंटी सेवन डॉलर है वहाँ तक का मोमेंटम दे सकता है। फिर आगे के मोमेंटम अकॉर्डिंग टू मार्केट वहाँ पे तय करे जा सकते हैं। नेक्स्ट कॉइन की बात करें तो यह है bitcoin के सॉरी binance का कॉइन। और binance कॉइन के अंदर जो ब्रेकआउट था वो यहाँ पे नहीं हो पाया प्रॉपर तरीके से। अगर आप इसको थोड़ा अप डाउन करोगे तो आप देख सकते हैं कि ब्रेकआउट के बाद मार्केट ने थोड़ा सा फेक आउट करके वापस से नीचे गिरा है और अभी जो इंपॉर्टेंट सपोर्टिव लेवल था वो भी यहाँ पे ब्रेक हो चुका है। तो इसका मतलब है कि मार्केट अभी कहीं ना कहीं थोड़ा सा नीचे ड्रॉप कर सकता है। और जिस सेकंड लेवल की मैंने पहले भी बात करी थी थ्री टू टू के बारे में, वहाँ पे आपको थोड़ी सी नज़र रखनी चाहिए। यहाँ पे अगर binance कॉइन आता है तो यहाँ से बाउंस होने के चांसेस उसके बढ़ जाएंगे।
यहीं पे हम लोग बात करते हैं एक्सआरपी के बारे में, तो एक्सआरपी का भी लेवल टूट चुका है, जो मैंने आपको बताया था कि साइडवेज में चल रहा है। अगर ऊपर टूटेगा तो आपको टारगेट रखना है 1.3 तक, नीचे टूटता है तो मार्केट का जो टारगेट है वो रहेगा 0.8 के आसपास में। एंड ऑब्वियसली मार्केट ने नीचे तोड़ा है तो अभी के लिए 0.84 के आसपास का टारगेट लेके चल सकते हैं। इसके बाद अगर मार्केट कोई शिफ्ट करता है या कुछ अपर मोमेंटम देता है तो टेन टू ट्वेल्व परसेंट का जंप हमें देखने को मार्केट में मिल सकता है। यहीं पे हम लोग बात करते हैं अगले कॉइन नियो के बारे में। एंड नियो में हमने लास्ट टाइम इस जोन के बारे में बात करी थी कि मार्केट 46 या 48 में रुकना चाहिए, बट वो मार्केट वहाँ पे नहीं रुक पाया एंड स्टिल मार्केट के अंदर हमें क्रैश देखने को मिला है। करंट अगर सपोर्ट की बात करें तो यहाँ पे मार्केट आपको 40 डॉलर के आसपास देखने को मिल जाता है। यहाँ से अगर कोई भी बाउंस होगा तो वो बेसिकली 46 तक होगा, जो कि 8% के आसपास है, जहाँ से कि हमें दोबारा से शॉर्ट पोजीशन देखने को मिल सकती है। बट करंटली इसका कोई दूसरा भी बाय जोन नहीं है। आप चाहें तो 40 के आसपास और इसका जो प्रीवियस लेवल है 38, इसी को एक सेकेंडरी बाय जोन की तरह ट्रीट कर सकते हैं। और अगर आप इसको ऐसा बियर फ्लैग की तरह ट्रीट करते हैं यहाँ पर, क्योंकि मार्केट ने कहीं ना कहीं इस फ्लैग को यहाँ पे अकम्प्लिश करा है और यही फ्लैग यहाँ पे मार्केट में ब्रेक हुआ है, तो इसके अकॉर्डिंग मार्केट नीचे 32 डॉलर तक भी ड्रॉप कर सकता है। पर फिलहाल में आप इसी जोन पे ध्यान रखें, ये थोड़ा बेटर यहाँ पे रहने वाला है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं डॉट के बारे में। एंड डॉट का जो चैनल था वो फाइनली यहाँ पे कंप्लीट हो गया है, जिसके बारे में मैंने पहले बात करी थी। इसके बाद हमारे को एक और यहाँ पे चैनल देखने को मिला था जिसमें थोड़े चांसेस बन रहे थे कि मार्केट ब्रेक करेगा, बट उसको नहीं कर पाया और बड़े वाले चैनल को ही फॉलो करके मार्केट 27 डॉलर तक नीचे की तरफ गिरा हुआ है। बट आने वाले टाइम में जैसे मैंने आपको बताया था कि इसका बहुत बड़ा हेड एंड शोल्डर है, तो मार्केट के लिए जो पूरा रेंज होगा ये कहीं ना कहीं एक बाय जोन के एक्सपेक्टेड जोन में रहेगा। तो यहाँ पर अगर मार्केट आपका रुकता है डॉट के अंदर तो चांसेस हैवी रहेंगे कि मार्केट इसको ऊपर की तरफ टेस्ट कर सकता है। लेकिन इस टाइम पे bitcoin का साथ भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। bitcoin अगर कंटिन्यू क्रैश करता है तो ये लेवल होल्ड नहीं हो पाएगा एंड कहीं ना कहीं डॉट के अंदर फिर हम कह सकते हैं कि मार्केट यहाँ पे और ज़्यादा क्रैश करके नीचे 22.9 डॉलर तक भी ड्रॉप कर सकता है। तो थोड़ा सा इस चीज़ में आप ध्यान यहाँ पे रख सकते हैं। एंड इसके अलावा बात करें बिटकॉइन कैश के बारे में, तो बिटकॉइन कैश का जो चैनल है या ट्रायंगल है वो यहाँ पे वर्क नहीं कर पाया है। स्टिल इसका जो सपोर्ट है वो ब्रेक हुआ है एंड प्राइजेस के अंदर हमें हैवी इंपैक्ट देखने को मिला है। और ये इंपैक्ट की अगर बात करें तो मार्केट कहीं ना कहीं अभी के सपोर्ट के हिसाब से भी अगर देखा जाए तो फाइव टेन डॉलर का आप एक नियरेस्ट टारगेट है जहाँ पे कि हम इसके लिए एज ए सपोर्ट कंसिडर यहाँ पे कर सकते हैं। यहीं पे हम लोग बात करते हैं सोलाना के बारे में, तो सोल का भी जो लेवल था 129 का, वहाँ पे मार्केट ऑलरेडी ड्रॉप हो चुका है। यहाँ से वापस से बाउंस बैक आने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अब ये जो वाइट लाइन है 150 डॉलर की, यहाँ पे थोड़ी सी हैवीएस्ट हो जाती है। इसके ऊपर अगर मार्केट वापस कवर कर पाता है तो आप वापस एक रैली इंजॉय कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पर भी आपको वही शोल्डर हेड और शोल्डर का देखने के मिलेगा डिज़ाइन सोल के अंदर भी। और इसके बाद अगर मार्केट ड्रॉप कर जाता है तो मार्केट के अंदर दो तीन लेवल्स होंगे। पहला जो लेवल है वो है 106 का और दूसरा लेवल होगा 80 डॉलर के आसपास का। इन दो लेवल्स पे फिर हम फोकस करके चलने वाले हैं। इसी के साथ यहाँ पे बात करते हैं आज के लास्ट कॉइन जो कि है कार्डानो। इस पे तो मैंने आपको कल ही अपडेट दे दी थी कि मार्केट इसके अंदर नहीं आ पाया एंड इस रिजेक्शन की वजह से मार्केट में चांसेस है कि मार्केट इस लेवल को हिट कर सकता है या फिर इसका जो बॉटम लेवल है 1.8 डॉलर यहाँ पे मार्केट हिट कर सकता है। एंड ऑब्वियसली मार्केट अभी नीचे की तरफ क्रैश हुआ है, वापस से मार्केट ऊपर भी जाता है तो 2.2 से लेकर 2.3 डॉलर एक रेजिस्टेंस जोन है।
यहाँ से कि मार्केट को एक रिजेक्शन देखने को मिल सकता है। तो इंपॉर्टेंट है या तो मार्केट इसके ऊपर होल्ड करें, नहीं करता है तो मार्केट इसी तरह यहाँ पे ड्रॉप भी दे सकता है। तो ये थे दोस्तों सारे के सारे कॉइन। और इसी के साथ अगर हम लोग टोटल मार्केट कैप की भी बात करें तो मार्केट यहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाए, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि मार्केट इसके ऊपर सस्टेन करता है तो हमारा सीधा टारगेट 2.3 होगा। एंड यहाँ पर हमें एक फ्लरिश करेक्शन देखने को मिला है और इस करेक्शन के अकॉर्डिंग मार्केट 1.79 ट्रिलियन का सपोर्ट ले सकता है, जो कि इसका पिछला सपोर्ट है। एंड मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि अगर मार्केट इस जोन तक आता है तो यहाँ से एटलीस्ट मार्केट को वापस से अपनी रिकवरी देना चाहिए और इस रिकवरी के अंदर जितने भी कॉइन्स अभी गिरे हैं वो कहीं ना कहीं कंप्लीट हो सकते हैं। उसके दो रीज़न है। सबसे पहला है कि मार्केट यहाँ पे एक कप जैसा फॉर्मेशन बना रहा है, तो हो सकता है कप हो या हैंडल हो और हमें फिर ब्रेकआउट देखने को मार्केट में मिल सकता है। वहीं पर अगर अल्ट कॉइन के हिसाब से बात करी जाए तो अल्ट कॉइन के मार्केट कैप में भी गिरावट हमें देखने को मिली है और ये वाला सपोर्ट टूटने के बाद से यहाँ पे 10% का ड्रॉप देखने को मिला है। तो आप ये कह सकते हैं कि जो चीज़ें हमने इस टाइम पे देखी थी अगर वो वापस यहाँ पे होती है तो प्राइसेस नीचे की तरफ मूव करेंगे, जो कि 1 ट्रिलियन तक आएंगे according to high market cap, और फिर यहाँ पे मार्केट 1.4 ट्रिलियन को हिट करने के लिए जाएगा। एंड स्टिल वही कप एंड हैंडल का जो फॉर्मेशन है वो स्टिल हमें यहाँ पे वैलिड देखने को मिल रहा है। तो अभी यही थे दोस्तों सारी अपडेट। तो इस डम से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है फिलहाल के अंदर। आ, हो सकता है मार्केट में पैनिक रहे, बहुत सारी चीज़ें रहें, लेकिन आप बस इस पर फोकस करें कि अभी चार्ट किस तरफ जा रहे हैं। शॉर्ट टर्म में बियरिश है, लॉन्ग टर्म में अभी भी स्टिल बुलिश बने हुए हैं। कुछ अगर बहुत ज़्यादा मेजर चेंजेस होते हैं तो डेफिनेटली मैं आपको अपडेट फिर वहाँ पर कर दूंगा। तो बस दोस्तों इतने ही थे आज के लिए कॉइन। अब चलते सीधे अपनी न्यूज़ पे। सबसे पहले न्यूज़ आ रही है यहाँ पे एसएससी की तरफ से, जो कि आप कह सकते हैं कि इथेरियम बेस्ड जो रियल एस्टेट प्रोजेक्ट कंपनी है उनको यहाँ पे एक लाइसेंस दे दिया गया है कि अब वो यहाँ पे काम कर सकते हैं। तो जो हांगकांग बेस्ड एक फिनटेक कंपनी है फ्रैक्शन ग्रुप करके, इनको बेसिकली यहाँ पे लाइसेंस मिल गया कि जो भी इनके पास फिजिकल और डिजिटल असेट्स हैं उनको फ्रैक्शनल ऑनरशिप के अंदर यहाँ पे सेल कर सकते हैं। इवन that इन्होंने अनाउंसमेंट भी करा है, तो अगर आप अनाउंसमेंट के ऊपर चेक करोगे तो यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स देखने के लिए मिल जाएंगी। और ये पहली ऐसी हम कह सकते हैं कि एक फॉर्म बन जाती है जो कि इथेरियम बेस के ऊपर अब रियल एस्टेट को ईजी तरीके से कर पाएगी। तो इथेरियम का फ्यूचर डेफिनेटली ब्राइट है, फंडामेंटल्स अच्छे हैं, प्राइसेस के अंदर उछाल और गिरावट तो आप कह सकते हैं कि मिलती रहती है, लेकिन जो फंडामेंटल्स है दिन ब दिन स्ट्रॉन्ग होते जा रहे हैं, जो कि आने वाले समय में जो इन्वेस्टर्स हैं एटलीस्ट उनके लिए तो प्रॉफिटेबल यहाँ पे रह सकते हैं। अगली दोस्तों यहाँ पे खबर आ रही है El Salvador की तरफ से, और इन्होंने यहाँ पे 150 bitcoin खरीद लिए हैं जिसका रेट लगभग 46,000 के आसपास है। और अभी अगर हम लोग bitcoin के रेट के हिसाब से कंपेयर करें तो 43 के आसपास चल रहा है। तो आपको समझ लो कि एक कंट्री 46 पे खरीद रही हो और आप 43 पे भी डर रहे हो, तो कुछ तो कुछ यहाँ पे रह सकता है। और यहाँ पर अगर बात करें तो उनके पास लगभग अब 700 bitcoin हो गए, जिसकी करंट वैल्यू 32 मिलियन के आसपास है। एंड 3000 डॉलर के हिसाब से आप अगर और कम कर दोगे तो 28 मिलियन के आसपास आपको देखने को मिल जाती है। बट फिर भी एक बड़ा फिगर है और 700 bitcoin जस्ट I think ये स्टार्टिंग है। हो सकता है कि ये अपने पोर्टफोलियो में 10,000 bitcoin तक भी आने वाले टाइम में ऐड यहाँ पे कर लें। और इसी के साथ एक संदेश है बाय the dip, जो कि यहाँ पे खुद इनके प्रेसिडेंट ने भी दिया हुआ है, तो डेफिनेटली उस चीज़ को फॉलो करना चाहिए। और अगर आपको लगता है कि साइकिल अभी भी स्टिल रिमेनिंग है।
अगली दोस्तों खबर आ रही है कॉइन बेस की तरफ से, और कॉइन बेस ने यहाँ पे 1.3 मिलियन के कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे साइन करे हैं यूएस की कस्टम इन्फॉर्मेंट एजेंसी के, जो कि यहाँ पे डिपार्टमेंट ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी है। बेसिकली एप्लीकेशन इनको एप्लीकेशन डेवलपमेंट और सर्विसेज यहाँ पे प्रोवाइड कराई जाएंगी और उसी के लिए सारी सर्विसेज यहाँ पे दी गई हैं। और यहाँ पे कॉइन बेस को इसके लिए four lakh fifty five thousand मिले, जिसमें कि तीन साल के कॉन्ट्रैक्ट में 1.36 मिलियन यहाँ पे होने वाले हैं। तो एक अच्छी चीज़ हमें देखने को मिल रही है कि जो एक्सचेंजेस है वो कहीं ना कहीं रेगुलेटर के साथ मिलकर यहाँ पे काम भी कर रहे हैं। आज की दोस्तों जो आखिरी खबर आ रही है वो आ रही है एनएफटी के मार्केट प्लेस यानी कि Opeansea की तरफ से। एनएफटी का सबसे बड़ा जो मार्केट प्लेस है Opeansea, इन्होंने फाइनली अपना स्मार्टफोन एप्लीकेशन यहाँ पे लॉन्च कर दिए है। तो अगर आप एप्पल प्ले स्टोर या गूगल प्ले स्टोर से अब यूज़ करना चाहते हैं तो डायरेक्टली कर सकते हैं। और Opeansea के अगर वॉल्यूम की बात करें तो 6.5 बिलियन का यहाँ पे वॉल्यूम है, जहाँ पे साढ़े छः लाख से भी ज़्यादा ट्रेडर यहाँ पे ट्रेड करते हैं। Opeansea सबसे बड़ा वॉल्यूम है, अगर आप चाहें तो उसकी लिस्ट को भी यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। सो I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद आएगी। दोस्तों अगर वीडियो को पसंद तो प्लीज़ तो वीडियो को लाइक करिएगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो डिसलाइक करिएगा। चैनल पे दोस्तों फर्स्ट टाइम आए तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। यहाँ पे रेड कलर का बटन है उसको दबा के ग्रे करें और साइड में दी गई नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल के ऊपर क्लिक करें ताकि आप रहने वाली सभी वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पे, पे पा सकें। तो मैं मिलता हूँ आपसे लोग कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए have a great day and bye bye.